अक्किल भार्दे सफाइ कर्मचारि काल्या और संग के बैनत अले पेटलावत में सफाइ कर्मियों के द्वारा मुख्यमंत्री की नाम ग्यापन दिया ग popcorn में सीएमों के किलाव कारवाई की मांग की गई है कर्मचारियों ने आरुप लगाया है कि CMO बेवज़ा कर्मचारियों को प्रतार कर रहे है ये ग्यापन पेटलावद में नायब तहसलतार को दिया गया है ग्यापन में नगर परिशद CMO पर कारवाई की मांग की गई है दरसल पेटलावत नगर परिशत सीमो मनोच कुमार शर्मा की द्वारा कई सफाई कर्मियों को नोटिस दिये गए हैं और एक सफाई कर्मी की सेवा समाप्त करते हुए कारवाई की गई है जिसको लेकर सफाई कर्मियों में आक्रोश है जिसके चलते सफाई कर्मियों ने अखिल भारती सफाई कर्मिचारी कल्यांट संग के बैनर तले पिटलावत तैसिल कारले पर धरना देते हुए मुख्यमंत्री के नाम नायब तैसिलदार को ग्यापन दिया है जिसमें मांग की गई है कि नगर परिश्यत सीमो मनोशकुमार चर्मा के खिलाफ कारवाई की जाए साथ ही जिस सफाई कर्मी की सेवा समापति की गई है उसे पूर्ण काम पर रखा जाए गयापन देते हुए संगठन की पदाधिकारियों ने यह भी कहा कि अगर सीमो मनोशकुमार चर्मा पर जल्दी कोई कारवाय नहीं की जाती है, तो पेटलावद के समस्त सफाई कर्मी सफाई का काम पूर्ण रूप से बंद कर देंगे, जिसके जम्यदारी प्रिशासन की होगी. आक्रोशिद सफाई कर्मियों के द्वारा नायब तहसलदार को ग्याफन देने के बाद वहरेली के रूप में नगर परिशत की और निकले और इस दोरान उन्होंने सीएमो शर्मा के खिलाव जमकर नारिबाजी भी की. नगर परिशत में ग्याफन देने के बाद पुना सभी सफाई कर्मी धरना इस्तल पर पहुंचे जहां सभी ने एक साथ सीएम हेलप लाइन पर शिकायत दर्ज कराई और सभी ने सीएमो मनोच कुमार शर्मा को हटाने की एक सुर्म मांग की. अखिल भारती सफाई कल्यान संग के राष्ट सचियों शेलेंदर खरे ने बताया कि पेटलावद नगर परिशत के सफाई कर्मियों को सीएमो मनोच कुमार शर्मा के द्वारा प्रताड़ित किया जा रहा है जिससे सभी कर्मचारी काफी परिशान है जिनके द्वारा के बैनर तले हम एक बड़ा अंदोलन करेंगे जिसके जिम्मेदारी प्रिशासन की होगी क्या घुक्त कालः परिश्चा मुंझंछ दटन ब्रमार परिश्चारी कि देखने कों भिल ची क्या कुछ कर्वाइं के माग कर रहें किया जितनी भी समय समय स्मय संध्यान को बिनाकारन नोटिस देना यह इक करमचारियों को बढ़ाने यह सब्सक्राइले उनको काम से बंद करने की धमकी और उनको नोटिस पर नोटिस दिये जा रहे है एक दो करमचारे को बंद भी कल दिया है सिवा समाप्त कल दिये यह न्याय संगत नहीं है यह इनकी ऐसी कारवाई का हम विरूत का वहीं इस मामले में सीएमो मनुच कुमार शर्मा से जब चर्चा की गई तो उन्होंने बताया कि उन पर बेवज़ दबाव बनाने के लिए उनके खिलाव प्रदर्शन किया जा रहा है कुछ करमचारी काम नहीं करना चाहते हैं और बेवज़ शासन से तंखा ले रहे हैं ऐसे करमचारी के खिलाव आगे भी कारवाई की जाएगी शासन ने उन्हें महत्वपुन जिम्मेदारी सौपी है लिहाजा काम पर निगरानी रखना उनका करतव भी है और वह भी यहीं कर रहे हैं वे किसी भी दवाव या प्रभाव में नहीं जुकेंगे साथ ही उन्होंने कहा कि उनके उपर लगाए गया रोब बेबुनियाद है उन्होंने बेवचा किसी भी करमचारी के खिलाव कारवाई नहीं की है